Hello students, welcome to Magnet Brain. This is Tazmeen Pathan, your science educator for class 9th and for class 10th. तो जैसे कि अभी अभी मैंने आप लोगों को बताया कि मैं आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ क्लास 9th और class 10th के लिए Science, वो भी फुल कंप्लीट डिटेल कोर्स के साथ, जहां पर हम लोग आपको प्रोवाइड कराएंगे डीपीपीज, जिसमें आपको डेली प्रैक्टिस क्वेश्चंस मिलने वाले हैं, जिसकी हेल्प से आपको होमवर्क भी मिल जाएगा और आपकी प्रिपरेशन हो जाएगी बिल्कुल टॉप नॉच पर। तो जैसे कि अभी मैंने आप लोगों को बताया कि हम बिल्कुल free of cost education provide करा रहे हैं, जहां पर हम लोग cbse बोर्ड के लिए केजी से लेकर क्लास 12 तक की क्लासेस आपको प्रोवाइड कराते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई भी पैसा नहीं है। आ जाइए जल्दी से कॉपी पेन उठाकर और बैठ जाइए हमारे साथ, हम आपको कराएंगे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रिपरेशन। आइए, बिल्कुल कोई दिक्कत की बात नहीं है। और जितने भी आपके स्टेट बोर्ड्स हैं, जैसे MP board, UP board, Bihar board, Delhi board, Rajasthan board, इन सब बोर्ड के लिए 6 से लेकर क्लास 12 तक की क्लासेस हम लोग आपको प्रोवाइड कराते हैं। तो अगर आप चाह रहे हैं कि मैम हमें बढ़िया से टीचर्स के साथ, बढ़िया से कंटेंट के साथ प्रिपरेशन करा दीजिए, तो जल्दी से कहां पर आना है आपको, Magnet Brains पर आना है। Magnet Brains को सब्सक्राइब कर लीजिए और चैनल के नोटिफिकेशंस को जरूर ऑन कर लीजिएगा, जिससे आपको सारी की सारी अपडेटेड वीडियोस इजीली मिलती रहें। अगर आप E-books एंड E-Notes चाहते हैं, उसका लिंक भी हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मिल जाएगा। तो विदाउट एनी फर्दर डिले शुरू करते हैं हमारा आज का लेक्चर, जिसमें कि हम लोगों को पढ़ना है Precipitation Reaction और neutralization reaction. तो यहां पर इस लेक्चर के बाद हमारा ये चैप्टर पूरी तरीके से खत्म हो जाने वाला है स्टूडेंट, बिल्कुल भी डरने की जरूरत नहीं है मैम, इसी तरीके से इसी जोश के साथ बहुत अच्छी प्रिपरेशन आप लोगों की कराने वाली है, आपको बिल्कुल भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब इस लेक्चर को अलग से लेकर आने का क्या कॉन्सेप्ट था मैम, देखिए जब आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा ना कि क्या double displacement reaction precipitation reaction होती है, तो वहां पर आपका ये ना मगज काम करना बंद कर देगा। तो अलग से पढ़ लोगे तो कॉन्सेप्ट हो जाएगा बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर, तो बिल्कुल भी डाउट ही नहीं रहने वाला ना। डबल डिस्प्लेसमेंट वहां पढ़ा चुकी हूँ, यहाँ पे ये पढ़ लो, डन हो जाएगा बिल्कुल चैप्टर, कोई टेंशन ही क्या लेना, मैं हूं ना साथ में, कोई टेंशन नहीं लेने का। आओ शुरू करते हैं। तो हमारा जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि आइए आज का लेक्चर है neutralization and precipitation reaction. तो आइए देखते हैं फर्स्ट स्लाइड डन। तो neutralization reaction क्या होती है, देखिए neutralization reaction, ध्यान से नाम को सुनिए। अगर किसी भी कॉन्सेप्ट को पढ़ना चाहते हो ना, याद करना चाहते हो, तो सबसे पहले उसके नाम में देखा करो कि क्या चीज मिल रही है, उसका नाम किस तरीके से उससे रिजेंबल करेगा। देखो न्यूट्रल, न्यूट्रल तो इट मीन्स ना तो मैम ये एसिड है और ना ही ये बेस है ना, ये दोनों ही चीजें ये नहीं है। इट मीन्स कि मैम ये कोई ऐसा कंपाउंड है जो बिल्कुल न्यूट्रल है, ना ही वो एसिड है और ना ही वो बेस है।
चलिए मैम ये बात तो आप सही बोल रहे हो, मतलब इस कंपाउंड में कहीं ना कहीं एक न्यूट्रल कंपाउंड बनेगा, मतलब इस रिएक्शन के अंदर एक न्यूट्रल कंपाउंड का फॉर्मेशन होगा। यस मैम ऐसा ही कुछ होने वाला है इस रिएक्शन के अंदर। ओके मैम ठीक है। अब neutralization कहाँ होती है, कैसे होती है, किन के बीच में होती है, ऐसे बहुत सारे सवाल आ रहे होंगे, सब्र करो मैं हूँ, बता रही हूँ ना सब कुछ। देखो हम ये चीज देखते हैं कि अभी मैंने आपको बताया कि ना तो ये कंपाउंड एसिड होगा ना ही ये बेस होगा, तो ये कहीं ना कहीं मैम क्या एसिड और बेस से ही मिलकर बना होगा, करेक्ट। अगर आप एसिड बेस की रिएक्शन कराते हैं तो आपको सॉल्ट मिलता है और सॉल्ट एक न्यूट्रल कंपाउंड होता है और वही रिएक्शन होती है आपकी neutralization reaction, बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन होती है। तो एसिड बेस के बीच में होने वाली reaction is an example of neutralization reaction. समझ में आता है वाला पॉइंट? यस मैम आता है। इट मींस के मैम अगर एक बार दिखा दोगी ना लिख के तो बहुत अच्छे समझ में आ जाएगा, क्योंकि हमें आदत होगी रिएक्शन लिखने की। अब मैम इतना आप लिखवाती रहती हो ना तो मस्त मजा आता है लिखकर, है ना। आओ लिख के देख लेते हैं। जैसे मान लो, मान लो हम लोग, मान लो किसी बंदे के पेट में एसिडिटी हो गई, चलिए मैम एसिडिटी हो गई तो उसको ना अजीब सा होता है, मतलब यहाँ पे उसका हार्ट बर्निंग होती है, मतलब बहुत दिल जलता है, मतलब ऐसे यहाँ पे जलन सी महसूस होती है क्योंकि वो ये एसिडिटी ज़्यादा हो जाती है। तो उसके लिए आप देखते होंगे कि हम लोग कुछ सॉल्ट लेते हैं, कुछ फ्रूट सॉल्ट्स लेते हैं, ऐसे इनो आती है मार्केट के अंदर, आपको पता ही होगा सब लोगों को, तो हम उसको डाल के पी जाते हैं। अब आप देखते हैं थोड़ी ही देर बाद, कुछ ही टाइम बाद आपकी वो जो यहाँ पे जलन हो रही थी ना वो नॉर्मल हो जाती है एंड आप बर्पिंग वगैरह कर लेते हैं और आपको लगता है कि यस मैम अब हम लोग बिल्कुल, अ, हमें कोई दिक्कत नहीं हो रही, अब हम बिल्कुल सेफ हैं। तो ऐसा कैसे हुआ, मतलब कि वो एकदम से इतनी जलन थी वो एकदम से कैसे गए, मतलब कहाँ चली गई वो, ऐसा क्या होता है? देखिए वो आपके पेट में एसिडिटी हो रही है, एसिडिटी का मतलब होता है एसिड की कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा हो रही है, तो मतलब कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, तो हम लोग उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए, उसको कम करने के लिए बेस लेते हैं। वो फ्रूट सॉल्ट जो बताया ना मैंने आपको, वो बेस ही होते हैं, जिससे वो रिएक्शन जो होती है neutralization reaction कहलाती है। जिसमें जैसे मान लीजिए आपके पास HCl था, HCl is an acid, what is, रुक जाओ एक मिनट, HCl क्या है स्टूडेंट्स आपका, HCl आपका है एसिड, यस मैम है ये एसिड। आपने इसकी रिएक्शन करा दी किसी भी बेस से, जैसे NaOH, ये क्या है स्टूडेंट आपका एक बेस, ठीक है मैम, समझ में आता ना हमारी चीज के बेस है। तो जब ये आपस में रिएक्शन करेंगे तो हम ये चीज देखेंगे कि साथ में बनेगा आपका NaCl which is salt. क्या है ये स्टूडेंट आपका सॉल्ट है, सोडियम क्लोराइड, एंड साथ में आपका बनने वाला है यहाँ पर वाटर। क्या बनने वाला है as a by product, water का फॉर्मेशन होने वाला है। तो इट मींस कि जो सॉल्ट बना है मैम, क्या ये न्यूट्रल है? यस स्टूडेंट्स ये न्यूट्रल है। क्या ये न्यूट्रल है? यस मैम ये न्यूट्रल है। तो क्या ये रिएक्शन एक neutralization reaction है? यस मैम ये एक neutralization reaction है। समझ में आ गई neutralization reaction क्या होती है? एक बार यहाँ जो लिखा हुआ है उसको भी पढ़ा दूं, उन्हें बुरा मान जाएगा यार। देखो, a neutralization reaction is actually a chemical reaction which is in between the acid and a base for the production of salt and water, is also a double displacement reaction. अब देखो, अब तो बोलोगे मैम डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन मुझे याद तो आ रहा है, याददाश्त जा चुकी है, याद करो, ऐसे मारो, ऐसे यहाँ मत मारा करो, यहाँ मारा करो, मुझे पता है तुम्हारा घुटने में है, ठीक है, तो वहाँ मारा करो, यहाँ मत ज़्यादा जोर दिया करो, वो तो खाली ऑलरेडी तुम्हारा। देखो डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन क्या थी, जहां पर याद करा दूं मैं तुम्हें, क्योंकि तुम्हारी आधों की तो याददाश्त जा चुकी है यही सुन के कि मैडम डबल डिस्प्लेसमेंट भी कुछ था, इसमें आपका ए बी था और मैंने आपको बताया था कि आप एक ए बी कंपाउंड की रिएक्शन सी डी से कराइए, तो हम ये देखेंगे ए और बी भी ब्रेकअप कर लेंगे और सी और डी भी ब्रेकअप कर लेंगे। तो हम ये देखेंगे अब ए के साथ सी चला जाएगा और बी के साथ डी चला जाएगा, ऐसे ही होता है ना। अब देखो इस रिएक्शन को ध्यान से, एच सी एल ने ब्रेकअप कर लिया और एन ए ओ एच ने ब्रेकअप कर लिया। इट मीन्स कि जो दो कंपाउंड्स होते हैं वो पहले क्या होते हैं, अपना मतलब टूट जाते हैं आयंस की फॉर्म में, एंड देन वो आपस में एक दूसरे की जगह एक्सचेंज कर लेते हैं कि इस कंपाउंड में से एक एलिमेंट ने दूसरे वाले की जगह ले ली दूसरे कंपाउंड में, और दूसरे वाले कंपाउंड के एक एलिमेंट ने उस एलिमेंट की जगह ले ली। तो देखो यहाँ पे जब एच सी एल ने आपस में ब्रेकअप करा तो सी एल अलग एच अलग, और यहाँ पे एन ए ओ एच ने भी आपस में ब्रेकअप कर लिया, तो अब एन ए चला गया सी एल के साथ और ओ एच चला गया एच के साथ, तो हुई ना ये डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। तो हम ये देखते हैं कि जो भी आपकी neutralization reaction होती है वो एक डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होती है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया है, इसको लिख लो नोटबुक में, अभी जल्दी से लिख लो, बाद में गलत होगा ना मेरे से मत बोलना कि मैडम आपने गलत कराया था, कि मैडम याद ही नहीं आ रहा था एग्जाम में। Because here displacement will take place in the two compounds. दिखा दिया मैंने आप लोगों को किस तरीके से डिस्प्लेसमेंट होगा। As the reaction between the, एक एग्जाम्पल है यहाँ पे, पहले इसको लिख लो फिर मैं आपको वाला बताती हूँ। हटा दूं? ओके लिख लो, पहले स्क्रीनशॉट ले लो आप इसका, हटा रही हूं मैं इसको। आइए देखते हैं। आप देखो ये क्या बोल रहे हैं, देखो वो ये बोल रहे हैं as the reaction between vinegar, vinegar क्या होता है, C H three C O O H is the vinegar. रुको यार, विनेगर अलग कलर से लिखती हूँ, तुम्हें पता है ना I like drawing so much, अब तो पता ही चल गया होगा विनेगर। ओके मैम ठीक है डन। उसकी रिएक्शन किससे करा दी, a reaction between vinegar and baking soda. क्या होता है बेकिंग सोडा, जल्दी बताओ कमेंट बॉक्स में, क्या होता है बेकिंग सोडा, क्या होता है baking soda? NaHCO3, sodium bicarbonate, sodium bicarbonate. और अगर ये सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट भी लिखा हुआ मिल जाए तो डरने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, क्योंकि हाइड्रोजन कार्बोनेट। ओके मैम, ये इस किसी भी रूप में मिल सकता है, दोनों रूप में आपको नाम एग्जामिनर आपको पकड़ा सकता है, तो बिल्कुल भी मत घबराना क्योंकि मैडम ने आपको सब बता दिया है। जब हम देखते हैं कि इनके बीच में जो रिएक्शन होती है स्टूडेंट, वो एक आ, कैसी रिएक्शन है, neutralization reaction है। कैसे? क्योंकि ये है एसिड, ये क्या है आपका, ये है एसिड, ये है आपका एसिड, और ये है आपका बेस। तो मैम एसिड और बेस के बीच में रिएक्शन होती है तो क्या बनता है, क्या बनता है जल्दी से बताइए क्या बनता है स्टूडेंट्स, क्या बनता है मैम? सॉल्ट का फॉर्मेशन हो जाता है। तो हम यहाँ पर देखते हैं यहाँ पे कौन से सॉल्ट का फॉर्मेशन होता है आपका, बताएंगे जल्दी से। सोडियम एसीटेट आपको मिल जाता है, सोडियम एसीटेट आपको मिल जाता है, साथ में रिलीज हो जाएगा वाटर। क्या रिलीज हो जाएगा साथ में? वाटर रिलीज हो जाएगा। तो इसको रिएक्शन को ना ऐसे भी लिखा हुआ मिल सकती है कि सोडियम को अलग दिखा देंगे आयंस की फॉर्म में, बाद में सॉल्ट बना देगा, C H three C O minus को अलग दिखा देंगे, ऐसे दिखा देते हैं इस रिएक्शन को, साथ में वाटर बनता हुआ दिखाते हैं। तो ये रिएक्शन यही है। तो देखो ना सॉल्ट बनेगा ना सोडियम एसीटेट नाम का, ये सॉल्ट ही तो है, ये और क्या है, ये सॉल्ट है। तो अगर ये सॉल्ट है तो मैडम ये रिएक्शन एक neutralization reaction हो जाएगी। तो देखो as a reaction between vinegar and baking soda, तुम्हें पता है आ, वो स्कूल में एग्जीबिशंस नहीं होती थी, तो आ, मैं ना उसमें थी, I was in a ninth class, तो मैंने ना एक वॉल्केनो का मॉडल बनाया था, डिजास्टर मैनेजमेंट एसएसटी में आता था, तो वॉल्केनो का मैंने एक मॉडल बनाया था। अब मेरे को समझ में नहीं आ रहा लावा कैसे निकलता हुआ दिखाऊं, तो मैंने ये रिएक्शन करके दिखाई थी जहाँ पे मैंने विनेगर में थोड़ा सा क्या डाल दिया था आपका सोडियम बाइकार्बोनेट डाल दिया था, जिसमें क्या हुआ था कि उनमें रिएक्शन हो गई थी, तो एकदम से ना एक एक फॉर्म सी निकली थी और उसमें मैंने कलर ऐड कर दिया था लावा के जैसा, ऑरेंज सा थोड़ा सा, और वो बड़ा ही अच्छा लग रहा था। तो अगर आप लोग ऐसा ही कुछ क्रिएटिव करना चाहते हैं तो आप इन रिएक्शंस को पढ़िए भाई, साइंस की वजह से वो रिएक्शन इतनी बढ़िया हो गई थी, मेरे मेरे को फर्स्ट प्राइज मिला था उस मॉडल के अंदर। तो देखो यहाँ पे as well as a double, ये डबल डिस्प्लेसमेंट क्यों है देखो, क्योंकि C H three C O H C O C H three, रुक जाओ जरा, ये मेरी कलाकारी खत्म कर दें, क्योंकि C H three C O H में से एच निकल गया और N A C O three में से एन ए निकल गया, निकल गया, तो ये तो बन गया C H three C O minus, और एन ए उधर से निकल गया, साथ में वाटर और साथ में आपका सी ओ टू भी निकलता है, साथ में आपका सी ओ टू भी निकलता है। समझ में आ गई वाली रिएक्शन? समझ में आ गया तो जल्दी से क्या कमेंट करना है, हार्ट कमेंट करना है कि मैम को बहुत पसंद है आपका हार्ट। ओके डन, छोटे छोटे बच्चों का हार्ट। चलो, मतलब मैं तुम्हारा दिल निकालने के लिए नहीं बोल रही हूँ, मतलब वो वहीं रखो, बस हार्ट कमेंट कर देना रेड वाला। तो देख, हाँ, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि आप इसको वॉल्केनो मॉडल में भी एज अ इरप्शन, मतलब वो जो लावा निकलता हुआ होता है उसकी फॉर्म में भी दिखा सकते हैं। समझ में आ गया वाला पॉइंट आप लोगों को? अगर समझ में आ गया स्क्रीनशॉट ले लो, जल्दी से आगे बढ़ रहे हैं। चलो नेक्स्ट रिएक्शन देख लेते हैं। ये देखो एक रिएक्शन दिखाई हुई है यहाँ पे एग्जाम्पल के फॉर्म में कि जब आप एक सोडियम हाइड्रोक्साइड, वही बताया जैसे मैंने बेस बेस वो रिएक्शन अभी पहले दिखा दी थी मैंने, HCl के साथ रिएक्ट करके यहाँ से सोडियम क्लोराइड बनाएगा और वाटर का फॉर्मेशन कर देगा। तो इजी है, इजी है। डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन क्यों है ये भी मैंने समझा दिया आप लोगों को, क्योंकि देखो यहाँ पे NaOH और HCl में Na अलग, OH अलग, H अलग, Cl अलग, तो Na चला गया Cl के साथ, H चला गया OH के साथ, हो गया ना डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, क्योंकि दो दो एलिमेंट ने डिस्प्लेस करा है। ओके मैम हो चुकी है, ले लीजिए स्क्रीनशॉट, बढ़ जाते हैं आगे। नेक्स्ट रिएक्शन आती है स्टूडेंट आपकी Precipitation reaction. Precipitation reaction में क्या होता है, दो कंपाउंड के बीच में रिएक्शन होगी, दो कंपाउंड समझ लो पहले, समझ लो, किसी दो कंपाउंड के बीच में रिएक्शन होगी, टू कंपाउंड्स, और इन दो कंपाउंड्स में जो प्रोडक्ट बनेगा, जो प्रोडक्ट बनेगा उन प्रोडक्ट में एक आपका इनसॉल्युबल होगा, इनसॉल्युबल होगा और एक आपका सॉल्युबल ही रहेगा। तो इनसॉल्युबल क्यों रहेगा? मतलब वो घुलेगा नहीं, वो एज इट इज नीचे बैठ जाएगा। इट मीन्स कि जैसे मान लो मैंने एक ये लिया, क्या लिया, एक टेस्ट ट्यूब ली, मान लो मैंने एक टेस्ट ट्यूब ली और उस टेस्ट ट्यूब में किसी रिएक्शन को मैंने करके दिखाया, तो जब वो रिएक्शन इस टेस्ट ट्यूब में स्टूडेंट्स हो रही थी तो हमने क्या चीज देखा, हमने ये चीज देखी कि कोई ए और बी की रिएक्शन कराई मैम, ठीक है, किसी ए और बी की रिएक्शन करा दीजिए, ए प्लस बी की रिएक्शन हुई और यहाँ पर कंपाउंड बना सी और डी, इमेजिन कोई एक सी डी कंपाउंड बना, तो हम ये चीज देखेंगे कि एक कंपाउंड ऐसा आपको नीचे बैठ जाएगा, यहाँ पे ऐसे नीचे बैठता हुआ नजर आएगा और वो इनसॉल्युबल होगा नेचर में। कैसा होगा स्टूडेंट? वो इनसॉल्युबल होगा, बिल्कुल इनसॉल्युबल होगा, और एक सॉल्युबल होगा, ये इनसॉल्युबल नहीं होगा। इसी को, ये जो इनसॉल्युबल कंपाउंड बना है ना, इसी को हम बोलते हैं स्टूडेंट प्रेसिपिटेट। क्या बोलते हैं हम इसको? प्रेसिपिटेट बोलते हैं। तो ऐसी रिएक्शंस जो होती हैं जहां पर एक इनसॉल्युबल सब्सटेंस बनेगा अब वो नीचे सेटल डाउन हो जाएगा, वो कहलाएगा आपका प्रेसिपिटेट। और इस रिएक्शन को हम बोलने वाले हैं Precipitation reaction. क्या बोलने वाले हैं हम लोग इसको? Precipitation reaction बोलने वाले हैं। इजी था मैम? यस मैम, बहुत ज्यादा इजी था, मजा ही आ गया करके। ओके डन। आप एक बार पढ़ लें जरा यहाँ पे क्या क्या है। अब precipitation reaction is also a chemical reaction which will involve double displacement. अब ऐसा क्यों है, रुको देखो, मैं तुम्हें एक रिएक्शन ही करके दिखा देती हूँ। अगर तुम्हें मेरा एक लेक्चर याद है जहां पर मैंने आपको डबल डिस्प्लेसमेंट सिखाया था, तो वहां पर मैंने आप लोगों को क्या बताया था कि आप सोडियम सल्फेट की रिएक्शन जब बेरियम क्लोराइड से कराते हो तो रिएक्शन होने के बाद आपको एक इनसॉल्युबल व्हाइट पीपीटी मिलता है जो क्रिस्टलाइन होता है नेचर में। तो आप देखेंगे वो जो है वो बेरियम सल्फेट का सोल्यूशन होता है। तो देखो क्या होता है, देखो पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो, जितना ही मैंने यहाँ पे बताया ना इसका स्क्रीनशॉट ले लो। अब देखो, देखो एक मिनट, ले लिया स्क्रीनशॉट, ठीक है, आ जाओ। देखो अब क्या होगा। अब आप यहाँ पे एक चीज नोटिस करोगे कि आपने, मैंने, मैंने क्या बोला, आप, आप सोडियम सल्फेट लो, Na2SO4 लो और इसकी रिएक्शन कराओ बेरियम क्लोराइड से, BaCl2 से। डन मैम कराएंगे रिएक्शन। तो रिएक्शन कराने के बाद जैसे आप इसको एक टेस्ट ट्यूब में डाल दोगे तो रिएक्शन कराने के बाद क्या होगा कि यहाँ पे आपका क्या बनेगा, NaCl बनेगा which is a sodium chloride, and साथ में बनेगा आपका BaSO4। और ये जो BaSO4 है ना स्टूडेंट्स, ये एक इनसॉल्युबल व्हाइट पीपीटी है। क्या है ये? एक insoluble, insoluble white PPT, white PPT या फिर प्रेसिपिटेट। तो अब आप ये बोलेंगे चलिए मैम रिएक्शन तो समझ में आ गई कि कैसे हुई, व्हाइट प्रेसिपिटेट बन गया, ठीक है Precipitation reaction है, बट मैम ये बताइए डबल डिस्प्लेसमेंट कैसे। देखो सब्र करो, देखो यहाँ पे सोडियम और सल्फेट था साथ में, ब्रेकअप करा दो। ये यही तो कर रखा है मैडम आपने, आपने यही काम कर रखा है, आप ये करा रहे हो जब से रिएक्शन करा रहे हो। ये BaCl2 था, इन दोनों को भी तोड़वा दो, इनका साथ खत्म करा दो। और अब देखो सोडियम चला जाएगा क्लोरीन के साथ और यहाँ पे बेरियम चला जाएगा SO4 के साथ। तो यहाँ पे पहले तो आयंस में टूटेंगे, फिर आयंस जो है आपस में एक्सचेंज हो जाएंगे दोनों कंपाउंड के। तो देखो यहाँ पर हुआ ना डबल डिस्प्लेसमेंट, क्योंकि एक ही रिएक्शन में दो दो एलिमेंट ने आपस में एक दूसरे को डिस्प्लेस कर दिया। इतना आसान है मैम, बस क्या ही बताऊं मैं। अब तो मुझे साइंस ऐसी लग रही है कि बस मैम यूं हो जाएगी, यूं चुटकियों में, बिल्कुल चुटकियों में खत्म करा दूंगी। द रिएक्शन विच, आप देखो नीचे वाला पढ़ लें जरा, देखो वही चीज है, डबल डिस्प्लेसमेंट क्यों है ये रिएक्शन? डबल डिस्प्लेसमेंट है for the production of the solid. Solid किसकी बात कर रहे हैं? ये, ये जो पीपीटी बन रहा है ये सॉलिड होता है नेचर में। Form residue which is known as precipitate, as in this displacement of the ions will take place in the two compounds. This reaction will also take place when the two or more solutions having the different salts are combined and the this will result in the formation of insoluble salt. ये insoluble salt आपको मिला है और एक soluble मिला है। समझ में आ गई रिएक्शन? अगर समझ में आ गई है तो रेड हार्ट कमेंट कर देना है। चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आगे बढ़ जाती हूँ। चलो डन। अब आ जाओ एक रिएक्शन और देख लो यहाँ पे जरा। यहाँ पे सिल्वर की रिएक्शन दिखाइए कि जब सिल्वर जो होता है आपका, सिल्वर जो होता है आपका, जब वो HCl के साथ रिएक्शन देता है तो आप यहाँ पे देखते हैं कि आपको सिल्वर क्लोराइड मिलता है और साथ में हाइड्रोजन गैस। तो सिल्वर क्लोराइड कैसा होता है? व्हाइट इन कलर, ठीक है, व्हाइट कलर का होता है। एंड ये कैसा होता है आपका? इनसॉल्युबल होता है। कैसा होता है ये आपका? इनसॉल्युबल होता है, रिएक्शन में नीचे बैठ जाएगा, आपको दिखेगा रिएक्शन होती हुई नजर आएगी। और हाइड्रोजन गैस का कैसे पता चलता है? जल्दी से मुझे हाइड्रोजन गैस का जो टेस्ट मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस करा है ना कि करते कैसे हैं, जल्दी से कमेंट सेक्शन में बता देना जरा, जल्दी से बता देना, जल्दी से। चलो ये व्हाइट इनसॉल्युबल सॉल्ट बन गया आपका, ए, मतलब व्हाइट इनसॉल्युबल एक सॉलिड सब्सटेंस बन गया जो नीचे बैठ जाएगा। कैसे बैठेगा? जैसे वही, वही सेम प्रोसेस, आपने एक बीकर लेना है, बीकर नहीं, आप एक टेस्ट ट्यूब ले लो, रिएक्शन चला रहे हो आप इसको, आप एक रिएक्शन को चला रहे हो। रुको यार, खूबसूरत सी टेस्ट ट्यूब बनानी है मुझे, तुम बताएं। ड्राइंग मेरा फेवरेट सब्जेक्ट रहा है। अब तुम बोलोगे मैम हमें क्या, हमें क्यों बता रही हो, हमारा कौन सा ड्राइंग है, तुम्हें सुनना पड़ेगा। तो अब जब रिएक्शन होगी तो नीचे बैठ जाएगा ये ऐसे, और आपको ये बनता हुआ नजर आएगा। और वो जो हाइड्रोजन गैस है वो कैसे पता चली कि हाइड्रोजन गैस रिलीज हुई, उसका जो टेस्ट है वो जरूर बता देना मुझे, वरना ना तुम्हारे पता ही तुम्हें मैडम चपेट मारने में कितनी आ गया है। तो पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ले लो जल्दी से। ओके डन, ले लिया। इसी के साथ हमारा सेशन हो चुका है खत्म। मुझे बहुत ज्यादा मजा आया आपको ये रिएक्शन सिखाने में, और डबल डिस्प्लेसमेंट कैसे थी दोनों रिएक्शन ये भी मैंने आपको अच्छे से बता दिया है। समझ में आ गया वाला पॉइंट आप लोगों को। अब मैम चलिए, ये तो अच्छी बात थी कि हो चुका है। यहां पर हम लोगों ने इस चैप्टर के सारे के सारे कॉन्सेप्ट को पढ़ लिया। चैप्टर यहाँ पर खत्म मतलब ऐसे खत्म नहीं होता, आप शुरू होंगे यहाँ से पूरे के पूरे धमाकेदार क्वेश्चन वाली सीरीज। यहाँ पे मैं सारे के सारे क्वेश्चन इस चैप्टर के आप लोगों को डिस्कस कराऊंगी, डिस्कस क्या रटवाऊंगी, रटवा मतलब ऐसे तुम बोलोगे मैम ये ये कॉन्सेप्ट तो तुम्हारा क्लियर हो चुका है क्योंकि आपने मेरे सारे लेक्चर को फॉलो कराया, अगर नहीं कराया तो जल्दी से जाके देखो वो सारे के सारे लेक्चर और मिल लेना मेरे से अगली क्लास में, जहाँ पे मैं आप लोगों के साथ डील करने वाली हूँ क्वेश्चन के साथ। हम लोग नेक्स्ट एक्सरसाइज के सारे के सारे क्वेश्चन करेंगे एनसीईआरटी के अंदर के इंटेक्स्ट वाले। तो मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है भाई तुम लोगों को पढ़ा के, तुम लोगों के साथ ऐसे मस्ती वस्ती करके। तो तुम्हें भी अगर पसंद आ रही है मेरे लेक्चर्स, तुम्हें पसंद आ रहा है मेरा पढ़ाना, तो रेड हार्ट जरूर कमेंट कर देना है। और वापस से मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ कि हम लोग आपको प्रोवाइड कराते हैं top courses with free of cost, कोई पैसा नहीं है। cbse के लिए क्लास वन से लेके वो केजी से लेके ट्वेल्थ तक। cbse में बेटा हम कहाँ से कहाँ तक प्रोवाइड करा रहे हैं आपको, केजी टू ट्वेल्थ। और ये जितने भी स्टेट बोर्ड्स हैं इनको हम लोग प्रोवाइड कराते हैं सिक्स से लेके ट्वेल्थ तक की क्लासेस, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई पैसा नहीं है बिल्कुल। आ जाओ मजे से पढ़ो हमारे साथ। Magnet Brains को सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशंस को बिल्कुल ऑन करना मत भूलना, क्योंकि जब भी तो अपडेटेड रहोगे ना जब नोटिफिकेशंस ऑन कर लोगे। और अगर E-बुक्स और E-Notes चाहते हो तो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहां से ले लो उनको, बहुत ईजी है, कुछ भी नहीं करना आप लोगों को। और अगर आप हमारे इस रिजल्ट में आना चाह रहे हो ना तो जल्दी से Magnet Brains को फॉलो कर लो। कैसे करना है, यूट्यूब के थ्रू बता चुकी है ma'am, Facebook, Twitter, Instagram, Telegram, WhatsApp, इन सब के थ्रू आप हमें फॉलो कर सकते हैं। तो भाई मुझे तो बहुत मजा आ गया, सेशन एंड कर रही हूँ मैं ये वाला। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में जहां पे हम लोग क्वेश्चन आंसर्स को डिस्कस करने वाले हैं। तो बने रहेगा मेरे साथ। अगर साइंस में प्रो बनना चाह रहे हैं ना आप लोग तो कंप्लीट डिटेल कोर्स है, डीपीपीज भी सब कुछ अवेलेबल है। तो थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम।